Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको दूबड़ी आठे की कहानी सुनाने जा रही हूँ। अगर आप दूबड़ी आठे का व्रत करते हैं तो कहानी जरूर सुननी चाहिए, इससे व्रत का पूरा फल मिलता है। यह भादवे की शुक्ल पक्ष की अष्टमी को आता है। तो कहानी इस प्रकार है। एक साहूकार था, उसके आठ बेटे थे। उसके बेटे बड़े हुए तो सबसे बड़े बेटे की शादी तय कर दी। मुहूर्त निकलवाया गया तो मुहूर्त दूबड़ी आठे पर पड़ा। फेरों के समय उसे एक नाग आकर डस गया। इस तरह साहूकार के सात बेटे इसी तरह फेरों के समय नाग डस जाता था और वो मर गए। सबके मुहूर्त दुबड़ी आठम के थे। अतः आठवें बेटे की शादी जब तय हुई तो लड़के की बहन किसी गांव में रहती थी, उसे लेने उसका भाई गया। लेकर जब वापस आने लगा तो बहन को प्यास लगी। वह पानी पीने कुएं पर गई तो वहां एक बूढ़ी डोकरी कुछ बना रही थी और बिगाड़ रही थी। बहन ने पूछा कि तुम क्या कर रही हो? बुढ़िया ने कहा, मैं बेमाता हूँ, एक साहूकार के आठवें बेटे की शादी है, सात तो मर गए हैं, आठवां मरने वाला है, तो उसके लिए मैं ढाकनी घड़ रही हूँ। बहन ने सोचा ये तो मेरी ही बात हो रही है। बहन ने पूछा वो किस तरह बचाया जा सकता है? बेमाता ने कहा कि अगर उसके दूर के रिश्ते की बहन या बुआ दूबड़ी आठे की पूजा करती है, उल्टे उल्टे नेक करे, गाली निकाले, करड़ कोसे, हर तरह के अपशकुन करे, बारात में साथ जाए, तेली से तात लावे, कुमार से हांडी और ढक्कन लावे, काचा करवा लावे, फेरों में नाक डसने आवे, तब उस काचे करवे में कच्चा दूध नाक को पिलावे। वो पीने लगे तब हांडी में बंद कर दे, ढक्कन लगाकर तात से बांध ले, तो काल की यह घड़ी टल सकती है। बस फिर क्या था, बहन उसी समय चालू हो गई, गालियां बकती बकती भाई के पास पहुंची। भाई ने कहा, बहन अब तक तो तू सही थी, अब तुझे क्या हुआ? कोई भूत प्रेत तो नहीं लग गया तेरे? भाई बहुत पूछा लेकिन बहन ने कोई बात नहीं बताई। भाई बहन को लेकर घर आ गया। इस करम फूटे का बांध चौकी पर नहीं बैठाऊंगी, सिल्ला पर बैठाऊंगी, जिद करने लगी तो बांध सिल्ला पर बिठाया गया। भाई की निकासी होने लगी तो बहन बोली, इसकी निकासी हवेली के पीछे के दरवाजे से ही करवाऊंगी, सामने के दरवाजे से नहीं करवाऊंगी। सबने बहुत समझाया पर बहन गालियां देने लगी। फिर किसी समझदार पुरुष ने कहा कि इसकी बात मान लो, क्या पता ये सही कह रही हो। फिर पीछे की हवेली से ही निकासी निकलवाई गई। तभी सामने का दरवाजा गिर गया। सबने कहा बहन ने भाई को बचा लिया, नहीं तो आज ये फिर मर जाता। अब बहन ने कहा मैं बारात के साथ चलूंगी। सबने बहुत समझाया कि औरतें बारात में नहीं जाती हैं, तो वो गालियां देने लगी। सबने कहा चलो ले चलो।
पर बहन साथ गई। रास्ते में विश्राम के लिए बारात बड़ के पेड़ के नीचे रुकने लगी तो बहन कहने लगी, इस करमपुटे की बारात पेड़ के नीचे नहीं ठहरने दूंगी, धूप में विश्राम करो। सबने बहुत समझाया पर वह नहीं मानी। तंग आकर पूरी बारात धूप में ही ठहरी। तभी पेड़ टूट कर गिर पड़ा। सब बाराती कहने लगे, यह सच में कुछ जानती है, इसने दो बार बचा लिया, आज नहीं तो हम सभी मर जाते। जब समधी के द्वार पर पहुंचे तो बहन फिर से जिद करने लगी, बोली, पीछे के द्वार से तोरण करो, आगे के द्वार से तोरण नहीं करने दूंगी। आरती चौमू के दीपक से भी नहीं करने दूंगी। जगमगाते खीरे की थाली भरकर लाओ, उसी से आरती करने करने दूंगी। बारातियों ने समधी से कहा कि यह जो कह रही है आप वैसा ही करो। तोरण मारते वक्त सामने का दरवाजा गिर गया। आरती करते वक्त ऊपर से सांप गिर पड़ा। वो जगमगाते खीरे पर गिरा वह जल गया। खीरा नहीं होता तो सांप दूल्हे को काट लेता। फिर बहन जिद करने लगी, फेरों में मैं भी बैठूंगी। जैसे ही दो फेरे हुए सांप आ गया। बहन ने सांप के आगे कच्चा दूध का करवा रख दिया। सांप दूध पीने लगा तो बहन ने उसे तात से बांधकर हांडी में डालकर ढक्कन लगाकर घोड़े के नीचे दबा लिया। वो फिर कहा, अब सब निश्चित होकर फेरे करो। उसी समय नागिन आई और कहने लगी, पापन हत्यारन, छोड़ मेरे सांप को। बहन ने कहा, तू तो घड़ी दो घड़ी में ही दुखी हो गई, मेरे सात भाभियां कब से दुखी बैठी हैं। सरपनी ने कहा, मैं उन सबको छोड़ दूंगी, तुम मेरे सांप को छोड़ दो। इस प्रकार बहन ने सातों भाइयों को जीवित करवा लिया और फिर उसने सांप को छोड़ दिया। बहन अपने आठों भाई और भाभियों को लेकर बारात के साथ रवाना हुई। रास्ते में दूबड़ी आठे आई। बहन ने कहा, मुझे दूबड़ी आटे की पूजा करनी है, कहानी सुननी है, कैसे करूं? बहन ने गाड़ी रुकवाई। सभी नीचे उतरे। पाटा वहीं मंडा पड़ा था। बेर का पेड़ था, भीगे मोट और पूजन की सामग्री थी। बहन ने सातों भाभियों के साथ पूजा की, काटा पासा, कथा कही, फिर भीगे मोट से सबने बायना निकाला। बहन ने भाभियों से कहा कि हमेशा भादो सुदी आठों की दूबड़ी की पूजा करना, काटा पासना, पूजा करना, कथा कहना। इस प्रकार सब राजी राजी वापस आ रहे थे। उधर साहूकार साहूकारनी छत पर बैठे बारात का इंतजार कर रहे थे। तभी पनिहारी ने आकर कहा कि स्वागत की तैयारी करो, आपकी बेटी आपके सभी बेटों को और भाभियों को लेकर आ रही है। साहूकारनी ने और साहूकार ने कहा कि क्या तुम ताना मार रही हो या मजाक कर रही हो? पनिहारिन ने कहा, नहीं, मैं क्यों मजाक करूंगी या ताना मारूंगी, मैं तो आपको सच बता रही हूँ। साहूकार और साहूकारनी का खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उसने जब अपने मरे हुए सातों बेटों को देखा तो वो अपनी बहन को, अपनी बेटी को गले से लगा लिया।
सभी भाइयों ने बहन को गले से लगा लिया। भाभियों ने ननद के पांव छूकर आशीर्वाद लिया। बहन ने कहा, माँ अब मैं चलती हूँ। माँ ने कहा, बेटी कुछ दिन तो अपनी भाभियों के साथ रहो। बहन ने कहा, नहीं माँ, पूत पालने में, पति सेज में, गाय ग्वाड़े में, भैंस बाड़े में, छात बिलोवने में और दूध चूल्हे पर छोड़कर भागकर आई थी। मेरा काम हो गया है, अब मुझे वापस जाना है। भाइयों ने बहन को बहुत सा धन दौलत और कपड़े देकर विदा किया। हे दूबड़ी आठे माता, आपने जैसा उनका भला किया वैसे सबका करना। कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। आज मैंने आपको दूबड़ी आटे की कहानी सुनाई। अगर आपको ये पसंद आती है तो प्लीज मेरा वीडियो लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें। Chocolate Mommy से मैं सीमा सिंह, धन्यवाद।